friends, आज हम लोग बात करेंगे लहंगा कटिंग के बारे में। देखो, लहंगा कटिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत से लोग लहंगा काटने से घबराते हैं क्योंकि लहंगा बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है। बहुत सारी प्रिपरेशंस हैं, बहुत सारी तैयारियां हैं, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आज आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ। देखो, ये वीडियो पूरा का पूरा लास्ट तक देखना, अगर स्किप किए या आधा देखोगे तो कोई काम का नहीं है, अधूरी नॉलेज किसी तरह की काम की नहीं है, पूरा देखना, ये मेरा रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात, यहाँ पर हम लोग समझेंगे लहंगे कटिंग को। आप लोग बोलते हैं कि लहंगे में ज्वाइंट नहीं आना चाहिए, है ना। दूसरी बात, ज्वाइंट आ रहा है तो भी चलेगा सर, लेकिन लहंगा बन तो जाए। तो अलग-अलग तरह के लोगों के अलग-अलग डिमांड, आज सबकी डिमांड के बारे में बात करेंगे और कैसे क्या करना है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहला जो कंफ्यूजन आता है हम लोगों को कि लहंगा कटिंग करने के लिए कपड़े को बिछाते कैसे हैं। देखो, नीचे दो-दो कपड़े बिछे हुए हैं, ये कपड़े की ना साइज़ बहुत ज़्यादा है, किस साइज़ में कितना कपड़ा लगता है, क्या रहता है, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले ये जो कपड़ा बिछा हुआ है, आखिर इसको बिछाते कैसे हैं उसके बारे में बात करते हैं। लहंगा काटने के लिए आपको कपड़ा हमेशा उरेब बिछाना है। एक पेपर पे समझते हैं, जैसे ये पेपर है, इस पेपर को करना है पहले डबल फोल्ड। दैट मीन्स मैं जहां जहां पर पेपर बोल रहा हूं वहां आपको कपड़ा यूज करना है ना, कपड़े को पहले डबल फोल्ड, ठीक है। इस तरह से कपड़े को आपने पहले डबल फोल्ड किया। उसके बाद आप क्या करेंगे, इसको उरेब बिछाएंगे। तो उरेब कैसे बिछाओगे, ये देखो, ये इस तरह से पकड़ के ऐसे, ठीक है। ये देखिए, ये हमने क्या किया, उरेब बिछा दिया। उसके बाद समझना, हमारा जो मेन जो काम का चीज है वो क्या है, जहां तक हमारा कपड़ा चार फोल्ड है वही हमारे काम का है, ठीक है। ये इधर के पोर्शन से हमको मतलब नहीं है, हमको मतलब सिर्फ इतने से है। तो लहंगे की जो स्पेसिफिक कटिंग होगी वो इतने ही स्पेस पे होगी। कैसे होगी, ऊपर वाले हिस्से पर हमेशा कमर का मेजरमेंट लिया जाता है। अब ये लगभग इतना टुकड़ा आपका छूटता है, हमेशा आप देखोगे लहंगा कटिंग करेंगे तो लहंगा कटिंग करने का ना एक रूल है, गोल्डन रूल बोलो, बेसिक रूल बोलो, जो रूल बोलना है वो रूल बोलो, लेकिन वो कटता राउंड शेप में है, ये ऐसे। और इस पर्टिकुलर राउंड पे आपके कमर का साइज आना चाहिए। कितना साइज, कमर का चौथा हिस्सा। तो इसको जो मेजरमेंट लेने का टेक्निक है वो क्या कहता है कि जैसे मान लो आपका कमर 30 इंच है तो उसका चौथा हिस्सा कितना हुआ, साढ़े सात। थोड़ा सा आप मार्जिन लेके चल लो, है ना, आठ कर लो पूरा पूरा मान के। तो आठ इंच जहां पर आ रहा है वहीं पर आप कमर को नापेंगे। देखो, क्योंकि जैसे ये कपड़े पे समझते हैं, कपड़ा बिछा हुआ है, अब हमको आठ इंच का कमर चाहिए, मतलब तीस इंच है तो हमने साढ़े सात लिया, आधा मार्जिन ले लिया, तो आठ इंच हमको जहाँ चाहिए, तो जहाँ पर आठ इंच आ रहा है वहीं पर आप कमर को नापोगे। इस बात को हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बता रहा हूं। आठ इंच जहां पर आ रहा है वहीं नापोगे। अगर आप और ऊपर जाना चाहोगे कि मुझे ज्वाइंट नहीं चाहिए, मैं थोड़ा और ऊपर नाप लेता हूं या नाप लेती हूं, तो उस कंडीशन में आपको कमर का साइज नहीं मिलेगा और या तो यहां आपको ज्वाइंट डालना पड़ जाएगा या तो आपका लहंगा टाइट हो जाएगा, दैट मीन्स खराब हो जाएगा। यही सब वजह है कि बहुत से लोग लहंगा बनाने से घबराते हैं। तो मैं आप लोग को ना कुछ बेसिक आइडियाज़ बता रहा हूँ। ये कमर की बात हो गई, मतलब जहां आपका आठ इंच आ गया उसी पास में आपको कमर को मेजर करना है, ये ध्यान रखने वाली बात है। इसके ऊपर आप नहीं मेजर कर पाओगे। तो ये एक चीज़ कमर का समझ में आया कि यहाँ से ऊपर आप मेजर नहीं कर पाओगे और कमर को ऐसे राउंड नापा जाता है। ये देखो, ये इस तरह से, ठीक है। तो ये इस तरह से आप इसको राउंड में नापते हैं। कहने का मतलब क्या है, हमें ये ऊपर कपड़ा कितना उससे कोई मतलब नहीं है। कमर का नाप कैसे लेते हैं एक बार फिर से हम समझते हैं। यहाँ पर देखो, ये इस प्रकार से हमने इसको आठ इंच नापा, साढ़े आठ नापा या आठ नापा, जो भी आपका कमर का साइज है वो नापोगे। तो कैसे नापोगे, आप यहाँ पर टेप रखें, मान लो ये देखो, जैसे हम पहले पढ़ाई वढ़ाई करते थे तो डिवाइडर से घुमाते नहीं थे, एक तरफ डिवाइडर का नोक होता था, दूसरी तरफ पेंसिल का नोक होता था और इधर हम फिक्स कर देते थे और इधर को घुमाते थे। तो वो सेम तरीका आपको यहाँ अप्लाई करना है, इधर को आप फिक्स कर दोगे और इधर को घुमाते चलोगे। मतलब जैसे मान लो कि हमने यहाँ नापा, अब ये मेजरमेंट कितना आ रहा है उससे आपको मतलब नहीं है। यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, देखो यहाँ पे जैसे ग्यारह इंच आ रहा है, हमको उससे कोई मतलब नहीं कि ये ग्यारह आ रहा है कि दस आ रहा है, कोई मतलब नहीं है। लेकिन सिर्फ ये ध्यान रखना है कि जैसे ग्यारह आ रहा है तो सभी जगहों पर ग्यारह आना चाहिए। ये लहंगे का एक रूल है कटिंग करने का, गोल्डन रूल आप इसको समझ सकते हैं, हमेशा आपको इसको फॉलो करना है, ठीक है। ये कमर की बात हो गई। अब सेम फंडा मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, जैसे हमने पेपर पे इसको समझा, हमने क्या किया भाई, हमने कमर का मेजरमेंट ले लिया। सेम जो चीज मैंने यहाँ बताया कि आप इसको गोल्डन रूल समझ के चलेंगे, वो आपको लंबाई में भी करना है। ये देखो, जैसे हमने इस तरह से टेप को रखा और मान लो कि सपोज दैट आपको जो भी लंबाई चाहिए, तीस इंच है, बत्तीस है, पैंतीस है, चालीस है, जो भी है आपका, जहां पर मान लो चालीस इंच आ रहा है, वहां से आप इसको घुमाना चालू करेंगे। तो पहली बात तो यह है इसमें समझने वाली, देखो अगर आपको लहंगे में ज्वाइंट नहीं चाहिए, मैं समझा रहा हूं उसको समझना, आपको लहंगे में ज्वाइंट नहीं चाहिए तो आपका जो टोटल लेंथ है लहंगे का वो आप कहां से नापोगे, उस राइट साइड से पहले नाप के देखोगे। ये देखो इस तरह से रखोगे और इस तरह से नापोगे तो हमारा यहाँ पर देखो कितना निकल जाएगा, बत्तीस इंच निकल जाएगा। उसके बाद कपड़ा नहीं है ऊपर वाला, नीचे बस का है, है ना। जैसे यहाँ पे है पेपर, ऊपर का जहां तक है वहां तक आपका निकल जाएगा। तो वैसे ही यहाँ पर कपड़े पर है, जितना यहाँ पर चार फोल्ड में कपड़े हैं जैसे यहाँ पर बत्तीस इंच का आपका निकल जाएगा, ठीक है। तो ये मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आप नापोगे कहाँ पे, इस लास्ट कॉर्नर पे। अगर कपड़े पे समझने में दिक्कत हो रही है तो पेपर पे ही समझ के देखते हैं कौन से कॉर्नर पे नापोगे, ये लास्ट कॉर्नर पे नापोगे। यहाँ पर ये इस तरह से रख के ऐसे यहाँ से पॉइंट करना और यहाँ से नापना अपने टोटल लेंथ को। तो लेंथ आपकी कहाँ से कहाँ मेजर होगी, इस बात को हमेशा ध्यान रखना कि ये जो ऊपर का हिस्सा है वो हमारा वेस्टेज है, वो कट के निकल जाएगा। लेंथ आपका यहाँ से मेजर होगा, यहाँ से लेके जो भी आपको लेंथ चाहिए वो वहां तक मेजर होगा, ठीक है। अब ये बात हो गई, वीडियो को ज़्यादा लंबा और ज़्यादा पेचीदा नहीं करेंगे, मैं आप लोग को समझाता हूँ। यहाँ पर भी वही सेम चीज़ है कि इस तरफ को आपको उंगली फिक्स करके रखना है और इधर आप घुमाते चलोगे, ठीक है, ये ऐसे, और ये निशान आप लगाते चलोगे तो इससे एक बराबर आपका मेजरमेंट आएगा, लहंगा घूमेगा नहीं, छोटा बड़ा नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। ये सब छोटी छोटी बेसिक्स हैं जिसको लहंगा कटिंग के लिए ध्यान में रखा जाता है। अब इसको ये बिना ज्वाइंट के बन जाएगा अगर ऐसे बनाएंगे तो। मैं ये भी बताऊंगा कि बिना ज्वाइंट के लिए कितना कपड़ा लगेगा, क्या क्या करना है, ठीक है। इसको काट के निकालते हैं तब आपको ज़्यादा बेहतर समझ आएगा। फटाक से इसको काट के निकालते हैं। ये देखो, ये ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पर देखना, इसको ओपन करते हैं तो ये लहंगा आपका कुछ इस टाइप से आएगा, है ना। क्लियर है, कोई डाउट नहीं है, सब कुछ समझ में आ गया। ऐसे आपके लहंगे की कटिंग होती है। देखो एक बहुत ही मज़ेदार टॉपिक पे बात करते हैं। अगर आपको लहंगे पे कोई भी ज्वाइंट नहीं चाहिए, जैसे अभी हमने निकाला एक छोटे से पेपर को काट के, उसमें किसी भी तरह से ज्वाइंट नहीं था, है ना। ये देखो कोई भी ज्वाइंट नहीं है। अब मान लो जैसे लंबाई हम बढ़ाते हैं तो ज्वाइंट लगता किधर है उसको भी मैं बता देता हूँ, ये बिगिनर लोग के लिए काम आएगा। ये ज्वाइंट आपका इधर ऐसे लगता है, है ना। अगर पेपर पे समझें तो ये इस तरह से ज्वाइंट लगता है, समझो लहंगे पर नीचे में। अगर आपको ज्वाइंट नहीं चाहिए, बहुत से लोगों की रिक्वायरमेंट रहती है कि सर हमको ज्वाइंट चाहिए ही नहीं, तो उस कंडीशन में कपड़े का एक पन्हा होता है। अब ये पन्हा क्या है इसको मैं थोड़ी देर में बताऊंगा, है ना। पन्हा तिरालीस इंच वाला है, बयालीस तिरालीस का एक पन्हे वाला कपड़ा आता है, तो लहंगे की लंबाई आपकी निकल जाएगी तैंतीस इंच, कमर तीस इंच तक के। अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि आप बोलेंगे सर तीस इंच कमर में तैंतीस इंच लंबाई कैसे होगा, तीस इंच कमर में तो लंबाई थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए। मैं बिल्कुल सहमत हूँ। मैं सबसे पहले आपको लंबाई के बारे में बता रहा हूँ कि लंबाई जो है वो तैंतीस इंच तक का निकल जाएगा। उस कंडीशन में अगर आपका कमर छब्बीस है, सत्ताईस है, अट्ठाईस है, जो भी है, है ना, तो वो एक समझ जाओ कि एक बच्चे के लिए है, एडल्ट के लिए नहीं हो सकता। तो अगर बच्चे के लिए बना रहे हो तो ये बिल्कुल निकल जाएगा तैंतीस इंच तक की लंबाई। लेकिन यहाँ पर मैंने एक कंडीशन और रखी कि मान लो कि अगर आपका कमर तीस इंच का है तो उस कंडीशन में 33 इंच तक का लंबाई निकल जाएगा। कौन से पन्हे वाले कपड़े पर? ये तिरालीस इंच वाले पर, जो कि ऊपर बिछा हुआ है, आपको दिख रहा होगा येलो कलर, ठीक है। अब आपका कमर 30 है तो 33 तक का निकल जाएगा, कमर बढ़ा मतलब ज्वाइंट आएगा। कहाँ ज्वाइंट आएगा? नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पर इस तरह से, ठीक है। छप्पन इंच लहंगा बनाने के लिए बेस्ट कपड़ा यही है। छप्पन इंच पन्हा वाला अगर आप कपड़ा यूज करते हैं तो तिरालीस इंच तक की लंबाई निकल जाएगी, मतलब साढ़े पाँच फीट की लेडी के लिए भी, साढ़े पाँच पौने छः वन छः फीट की लेडी के लिए भी लहंगा निकल जाएगा, ठीक है। चालीस इंच तक का इसमें कमर भी निकल जाएगा। ये मैं बता रहा हूँ चालीस इंच तक के कमर साइज के लिए। अगर आपका कमर साइज चालीस से भी ज़्यादा है, अब खैर उसको फिर छोड़ो, उससे ज़्यादा तो नहीं होना चाहिए, और उससे ज़्यादा है तो फिर नहीं बन पाएगा। चालीस और ये तिरालीस, साढ़े तीन मीटर कपड़ा के लिए ये एप्लीकेबल है, जो मैं मेजरमेंट चार्ट आप लोगों को दे रहा हूँ। अब यहाँ पर समझने वाली बात क्या है, यहाँ पर हम समझते हैं कि कपड़े का पन्हा क्या होता है। बहुत से लोगों को तो इसी में कंफ्यूजन है कि कपड़े का पन्हा क्या होता है, इसको हम समझे तो समझे कैसे। तो ये हमारे पास एक कपड़ा है, देखो इसमें मैं आप लोग को पन्हा समझा रहा हूँ। कोर जानते हैं आप, कपड़े का कोर किसको बोलते हैं? ये जो हिस्सा होता है ना जिसपे एकदम दाने दाने छोटे छोटे पॉइंट्स कटे होते हैं, देखना एक मिनट, ये इसको बोलते हैं कोर। सभी लोगों ने इसको देखा होगा, कपड़ों में रहता है, है ना। तो ये दोनों साइड रहता है कपड़े के। तो मेरा कहने का मतलब क्या है, पन्हा आप उसी को बोलोगे जो एक कोर से दूसरे कोर तक के लेंथ रहेगी उसको। इसको आप बोल सकते हैं कि कपड़े का हाइट, ठीक है, इसी को हम पन्हा बोलेंगे। आपको ये नॉर्मल कपड़े पर उतना समझने में दिक्कत होती है, जैसे आप बात करेंगे साड़ी की, तो साड़ी की जो हाइट होती है ना उसको हम पन्हा बोलेंगे। और वैसे साड़ी की लंबाई कितनी रहती है, पाँच मीटर, सवा पाँच मीटर, साढ़े पाँच मीटर, लेकिन उसका पन्हा कितना रहता है, नॉर्मल रहता है। तो ये यहाँ पर पन्हा है, देखो कितना आ रहा है, तिरालीस, साढ़े तिरालीस जो हमने बात किया वही, ये इतना इसका पन्हा आ रहा है। तो किसी भी नॉर्मल कपड़े पर पन्हा आपको समझ में आ जाएगा इस तरह से। और लंबाई अगर कपड़े की बात करें तो उसी की बात की जाती है। आप जाते हैं ना दुकान पे, बोलते हैं कि भैया हमको इतना मीटर कपड़ा दे दो, तो वो मीटर कपड़े की लेंथ का होता है। लेंथ क्या होता है, कपड़े पर जो आप सीधा सीधा ये नापते हैं ना, इधर से देखो, ये जो कोर वाली पट्टी चली होती है, है ना, कोर की पट्टी जो मैंने आपको दिखाया दाने दाने वाला, इधर से आप सीधा सीधा इसको नापते हैं तो इसको बोला जाता है लेंथ कपड़े की। और वो पन्हा जो मैंने बोला वो क्या है, हाइट है। आप बोलेंगे साढ़े तीन मीटर दो, तो वो दुकानदार इधर से ही आपको साढ़े तीन मीटर ऐसे नाप के कपड़ा देता है। तो इज दैट क्लियर, पन्हा क्या होता है? वो हमारे पास ये एक पेपर है, इसको पहले हम समझते हैं। पेपर पे मैं ज़्यादातर चीज़ें इसलिए समझा देता हूँ क्योंकि इसमें क्लियर दिखता है, कपड़े पर थोड़ी दिक्कत होती है। ये आपका हो गया डबल फोल्ड, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर पन्हा कैसे समझे, तो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बहुत माथा पच्ची करके समझाया है ना। अगर फिर भी नहीं समझ आया तो एक बार और बता रहा हूँ। ये हाइट ऑफ दिस पेपर, या फिर आप कपड़ा यूज करेंगे तो उस कपड़े का क्या हो गया, पन्हा हो गया, और ये आपकी लेंथ हो गई। तो हमेशा आपकी लेंथ ज़्यादा रहती है पन्हे से। अगर आप एकदम ही छोटा कपड़ा ले रहे हैं तो बात अलग है, ठीक है, समझ में आ गया। अब कपड़े को आप क्या करोगे, डबल फोल्ड कर लिए, उसके बाद उरेब बिछाना है। तो डबल फोल्ड के बाद जब आप उरेब बिछाओगे तो वो किस तरह से बिछेगा ये भी समझते हैं। ये देखो, ये डबल फोल्ड है, दिख रहा है क्लियर, चाहे कपड़ा हो चाहे पेपर, मतलब तो एक ही है ना। अब इसको हमको क्या करना है, उरेब करना है। ये देखो इस प्रकार से। तो जितना कम आपका क्या रहेगा, पन्हा रहेगा, उतना ही कम आपको क्या मिलेगा, लेंथ मिलेगा। जैसे इसका पन्हा अभी हमने पेपर का चेक किया, अप्रॉक्स वही पैंतीस छत्तीस के आसपास था पेपर का पन्हा। तो इसमें लेंथ हमको कहाँ मिल रहा है, नहीं मिल रहा। इसमें हमने चेक किया, इसमें हमको मिला थोड़ा सा नीचे वाले कपड़े में, उसी अकॉर्डिंग आपको चार्ट भी मिला है। और उसके नीचे जो कपड़ा है उसका पन्हा और ज़्यादा है, जो मैंने बताया छप्पन इंच वाला। तो अभी पेपर को करते हैं साइड। तो यहाँ पर मैंने कमर के बारे में आपको थोड़ी देर पहले समझाया। इस कपड़े पर तिरालीस इंच वाले पर जैसे हम लेंथ की बात करें तो कितना लेंथ हमारा निकल जाएगा, एक बार मैं आपको प्रैक्टिकल तौर पे दिखा देता हूँ। ये इस तरह से रख के, ये देखिए, ये थोड़ा सा ना इसको फोल्ड करने के लिए छोड़ना चाहिए, ठीक है, एक इंच। उसके बाद टोटल लेंथ आ रही है आपकी, मान लो तैंतीस इंच निकल जाएगा, ठीक है। तो वो तैंतीस पे निशान लगाओगे, फिर इधर एक हाथ से इसको पकड़ के रखे रहोगे ऐसे, और ये जो निशान है इसको पूरा का पूरा आपको तैंतीस पे लेके आना है। कैसे लेके आएंगे एक बार ये टेक्निक सीख लेते हैं, क्योंकि जब लहंगे की बात कर रहे हैं तो उसको काटना कैसे उसकी भी बात कर लेते हैं थोड़ा सा, है ना। देखो ये टेप आप ऊपर भी लेके जा सकते हो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं। आपको ये तो समझ में आ गया कि जितना आपको चाहिए वहाँ पर आपने पॉइंट कर लिया, निशान कर लिए, उसके बाद आप इसको पूरा ऊपर लेके जा सकते हो। और ये इस तरह से घुमाते हुए इस निशान को ऐसे लगाना है, ठीक है। अब ये लगाने का तरीका क्या है, मैं लगा के इसलिए नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि कपड़ा खराब हो जाएगा, ठीक है। पेन को साथ ही साथ लेके चलोगे एक हाथ पे और वो मार्क करते हुए आओगे। इज दैट क्लियर? तो ये कपड़ा अब उठाते हैं, इसका काम हो गया, इसमें तैंतीस इंच लगभग निकल जाएगा, ठीक। इसको हटा देते हैं। अब एक बार नीचे वाला देखते हैं। छप्पन इंच वाला ये कपड़ा है, छप्पन इंच पन्हा, ठीक है। अभी ये जो कपड़ा है इस पे ध्यान देना, इस कपड़े पर तीन मीटर में भी आपका काम हो जाएगा, जरूरी नहीं कि आपको साढ़े तीन लेना है, तीन मीटर में भी काम हो जाएगा। अगर छोटा साइज़ बनाना है तो उससे भी कम में हो जाएगा, लेकिन ज़्यादातर कोशिश करें लहंगे के लिए अगर इस तरह का कपड़ा मिल रहा है बनाने के लिए तो ज़्यादा बेटर है, है ना। अब यहाँ पर इसका प्रोसेस समझते हैं। एक मेजरमेंट है हमारे पास, उस मेजरमेंट के आधार पर हम लोग कटिंग करेंगे। बत्तीस इंच का कमर, ठीक है, और तिरालीस इंच लेंथ। तो ये आपका बत्तीस इंच कमर आप कैसे कैलकुलेट करोगे?
जैसे मैंने बोला बत्तीस का चौथा हिस्सा कितना होगा, आठ इंच होगा, तो आठ की जगह आप साढ़े आठ का निशान ले लेना, ठीक है। कहाँ पर आ रहा है उस बात को ध्यान देना, जितना हो सके ऊपर आए, और एकदम नहीं कि नहीं आ रहा है फिर भी ज़बरदस्ती आ रहे हो ऊपर की तरफ चढ़ रहे हो, ऐसा नहीं। जहाँ पर हो रहा है साढ़े आठ, आधा इंच हमने मार्जिन लिया, तो जितना साढ़े आठ आ रहा है ये साढ़े आठ का आपने निशान लगाया, इससे ऊपर आने पर हमको साढ़े आठ नहीं मिलेगा, इस दैट क्लियर, ठीक है। अब ऊपर यहाँ पर आपने ये टेप को इस तरह से रखना है, ये मेजरमेंट कितना है उसको आपको ध्यान नहीं देना, दस आ रहा है, ग्यारह आ रहा है, बारह आ रहा है, उससे कोई मतलब नहीं है, जो भी आ रहा है। जैसे मान लो यहाँ पर कितना आ रहा है, ग्यारह आ रहा है, हमने यहाँ पर टेप रखा हुआ है, ये देखो, इसको फिक्स करना है इस उंगली को, और इस टेप को ग्यारह पे ही घुमाते हुए इस तरह से निशान लगाना है। आपको एक साथ घुमाते नहीं बन रहा है, आप क्या कर सकते हो, आप इसमें रख रख के इस तरह से निशान लगा सकते हो। तो इसका दूसरा सबसे बड़ा टेक्निक क्या होता है मैं आप लोग को बताता हूँ। एक पेन लेंगे और पेन से ही ये घूमता है, बहुत मज़ेदार तरीके से घूमता है, मैं आप लोग को इसका टेक्निक बता रहा हूँ, ठीक है। जैसे ये पेन है हमारे पास, हमने टेप को क्या कर दिया, उल्टा कर दिया, ये देखो इस प्रकार से रखना, ये देखो, और इस तरह से आप इसको घुमा सकते हैं, ठीक है। ये देखिए, तो ये जो आपका पेन से लगा हुआ मार्किंग है ये बिल्कुल एक्यूरेट होता है। चौक से आप लगाओगे तो थोड़ा बहुत डिफरेंस आता है, वो आपको एज इट इज़ स्क्रीन पे दिखा, ठीक है, थोड़ा बहुत फ़र्क आते हैं। और इधर से नापोगे तो हर जगह आपको यहाँ पे बराबर मिलता है। ये देखो, जब आप इसको पेन से ये मार्किंग किए तो, तो ये पेन वाला बेटर है, फॉर बेटर है जब आपको यूज़ करना है और प्रैक्टिकल तौर पे काम करना है तो। तो सारी चीज़ों का अनुभव होना चाहिए, ये ज़रूरी है, इसलिए मैं सब कुछ बताता हूँ। अब आपको लेंथ लेना है, तिरालीस इंच का लेंथ है, देखो ये इस तरह से लेंगे, एक इंच छोड़ देना फोल्ड के लिए। अब हमको चाहिए कितना, 43, तो मैंने जैसे बोला कि कॉर्नर को नापना है, 43 नाप लो। देखो ये उससे ज़्यादा निकल जाएगा, 45 तक का दिख रहा है, 45 तक का निकल जाएगा, ठीक है। ये देखिए, अब यहाँ पर आपको यूज वही करना है, क्या यूज करना है, टेप को कर देना उल्टा। आपको करना क्या है, इस कॉर्नर को पहले पॉइंट करना है। आप इसमें चाहे स्टेपलर मार दो, चाहे आप इसको फिक्स कर दो, या किसी को पकड़ा के भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको इधर शेप को घुमाना रहेगा। जब आप इधर को ऐसे फिक्स करके रख दोगे, किसी को पकड़ा के रख दोगे या पिन मार दोगे, जो भी कर दोगे, उसके बाद आपको ये इस तरह से पूरा घुमा के, अब चूंकि हमारे पास पेन है, पेन पे हम उसको पेन को बीच में घुसा के क्या कर सकते हैं, पूरा पूरा मार्क कर सकते हैं। जैसे मैंने अभी कमर का बताया वैसे ही सेम करना है। क्यों नहीं कर रहा हूँ, कपड़ा ख़राब हो जाएगा पूरा, क्योंकि हमको कटिंग नहीं करना है, सिर्फ समझाना है, ठीक है। पेन से मार्क करेंगे तो फिर उसका दिक्कत हो जाएगा। ये इस तरह से आपको पूरा मार्क करना है और उसके बाद वैसे ही कटिंग कर देना जैसे मैंने पेपर को थोड़ी देर पहले आप लोग को काट के दिखाया हुआ है, ठीक। तो इस तरह से पीस निकल के आएंगे, चाहे आप कितने भी बड़े बनाओ। और बिना ज्वाइंट के लहंगा बनाने के लिए मैंने आप लोग को ये पूरा पूरा फार्मूला बता दिया है, कैसे करना है, क्या करना है। आई होप आप लोग को ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। और जैसे आप बोलेंगे कि सर हमको जॉइंट पे कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप नीचे जितना जॉइंट लगाएंगे आपकी लेंथ बढ़ जाएगी, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं हो। मैंने बारंबार आप लोग को पहले भी बताया हुआ, ये बिना जॉइंट का फर्स्ट वीडियो है। आई होप आप लोग को समझ में आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो उसको लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार आए होंगे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बाकी मैं Rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।